नमस्कार, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं वरिष्ठ सहयोगी बलवंत तक्षक। तक्षक साहब, नए साल का आगाज हुआ, कुछ नई खट्टी मीठी यादें छोड़कर गया, लेकिन हरियाणा में सियासी फिजाओं के साथ सियासी रण और अब निजी जीवन, जो लगातार मंत्री अपने अच्छे कामों को लेकर चर्चा में रहते थे, बात कर रहा हूं खेल मंत्री संदीप सिंह की, उनका आजकल मसला काफी गरमाया हुआ है।
जी।
पिछले साल के अंत से नए साल की शुरुआत तक उस पूरे घटनाक्रम में अब तक जो हुआ सारे हमारे दर्शक जानते हैं, लेकिन ये मसला अब भी खूब उछल रहा है। तो अब तक का जो घटनाक्रम हुआ है, जो जांच हुई है, उसको देखकर आप क्या कहेंगे?
मैं तो सुनील यही कहूँगा कि नया साल जो है संदीप सिंह जी के लिए अच्छा नहीं आया है।
जी। जी।
दिसंबर के 30 तारीख को आखिरी दिनों में महिला जूनियर महिला कोच ने उन पर छेड़छाड़ के आरोप लगाए और छेड़छाड़ के आरोप लगने के बाद से संदीप सिंह विवादों के घेरे में हैं।
हम्म। हम्म।
जांच उनके खिलाफ शुरू हो चुकी है। उनकी कुर्सी जाएगी या बचेगी, यह पुलिस की जांच रिपोर्ट पर निर्भर करेगा।
जी, लेकिन अब जांच रिपोर्ट को निष्पक्ष आने की बात कहते हुए कि जो भी जांच हो इसलिए मैं इस्तीफा दे रहा हूं, अपना पद छोड़ दिया, तो ऐसे में क्या जांच आपको लगता है कि पद छोड़ देने से संभव निष्पक्ष हो पाएगी?
सुनील, ये बात सही नहीं है कि उन्होंने पद छोड़ दिया है।
जी।
उनके पास प्रिंटिंग और स्टेशनरी और खेल विभाग का जिम्मा था।
जी।
उन्होंने खेल विभाग का जिम्मा छोड़ दिया है और कहा है कि मैं नैतिकता के आधार पर खेल विभाग की जिम्मेदारी छोड़ रहा हूं।
जी जी बिल्कुल वही। हम्म। हम्म।
जब तक जांच रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक मैं इस खेल विभाग का कोई कामकाज नहीं देखूंगा।
जी। जी।
लेकिन वो मंत्री थे, मंत्री अभी भी हैं, प्रिंटिंग स्टेशनरी उनके पास है, सरकार में जो उनकी हैसियत है वो बरकरार है।
हम्म। हम्म।
आरोपों को उन्होंने निराधार बताया है, साजिश करार दी है अपने खिलाफ।
हम्म।
लेकिन जूनियर महिला कोच का कहना है कि उन्होंने मुझे अपने घर बुलाया, मेरे साथ छेड़खानी की, मैं मैं जो स्टाफ था उनका, उनसे मैंने गुहार लगाई, लेकिन किसी ने मुझे बचाने की कोशिश नहीं की। मैं बड़ी मुश्किल से उनके घर से भागकर किसी तरह अपने को बचाने में कामयाब रही। और अब उनका कहना है कि उन्होंने चंडीगढ़ पुलिस को इस मामले की शिकायत दी थी, साथ ही चेतावनी दी थी कि अगर पुलिस ने एफआईआर दर्ज नहीं की तो वे धरने पर बैठ जाएंगे।
हम्म।
चंडीगढ़ पुलिस उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर चुकी है संदीप सिंह जी के खिलाफ, और लड़की का जो पीड़िता थी उसके बयान दर्ज हो गए।
जी अच्छा, दूसरी तरफ आपसे ये भी जानना चाहूँगा, क्योंकि हॉकी के मैदान में तो संदीप सिंह लगातार जादू दिखाते रहे हैं और कई मैच जीतते भी रहे हैं, लेकिन ये जो मैच निजी जिंदगी का उनके साथ चल पड़ा है, जो छेड़छाड़ के आरोप लग रहे हैं, कभी इस पाले आ रही है गेंद, कभी उस पाले, तो अब इसमें देखिए एसआईटी भी जो है वो गठित की गई है, तो ऐसे में अब पुलिस और एसआईटी इन सबको देखकर आप क्या कहेंगे?
मैं समझता हूं कि सुनील, जो संदीप सिंह जी ने हरियाणा पुलिस के डीजीपी को एक शिकायत दी और कहा कि उनके खिलाफ राजनीतिक साजिश रची जा रही है, इस मामले की हरियाणा पुलिस जांच करे।
जी। हम्म।
देखिए, पहली बात तो ये है कि जैसे ही उन्होंने अर्जी दी, डीजीपी प्रशांत कुमार अग्रवाल साहब ने उसके मामले पर एसआईटी गठित कर दी।
हम्म। हम्म।
एसआईटी का जो हेड है वो एडीजीपी ममता सिंह को बना दिया गया है, कुछ उनके साथ और पुलिस के अधिकारी शामिल किए गए हैं।
जी।
लेकिन राजनीतिक क्षेत्रों में चर्चा यह है कि जब घटना चंडीगढ़ की है और चंडीगढ़ पुलिस इस मामले की जांच कर रही है तो हरियाणा पुलिस को आनन फानन में एसआईटी बनाने की क्या जरूरत थी?
हम्म। हम्म। जी।
यानी कि एक संदेह का घेरे में है संदीप सिंह और लोग ये मान के चल रहे हैं कि एक मंत्री के खिलाफ पुलिस जांच रिपोर्ट कैसे खिलाफ दे सकती है, जांच रिपोर्ट में उनको कैसे दोषी ठहराया जा सकता है।
जी। हम्म।
ये एक अंदेशा है लोगों को कि एसआईटी उनको क्लीन चिट दे सकती है। लेकिन दूसरी तरफ चंडीगढ़ पुलिस ने जो जांच शुरू की है और एक भरोसा दिलाया है कि चंडीगढ़ पुलिस पीड़िता के साथ जांच में निष्पक्षता से काम करेगी और मैं समझता हूं कि ये जांच अब आगे बढ़ चुकी है। एसआईटी के गठन की शायद कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चूंकि मंत्री की अर्जी थी तो पुलिस ने उस पर एसआईटी का गठन कर दिया है।
हम्म। अच्छा तक्षक साहब, सबसे अहम सवाल इस चर्चा का कि छेड़छाड़ का ये मामला कई महीने पहले का है, लेकिन अब ये सामने आया तो इसकी अचानक सामने आने की आखिर आपको वजह क्या नजर आती है?
जी। मैं सुनील आपको बताना चाहता हूं कि जब किसी सियासी ताकतवर व्यक्ति के खिलाफ कोई सामान्य कर्मचारी अगर गुहार लगाता है तो उसकी गुहार आमतौर पर अनसुनी रह जाती है।
जी। हम्म। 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 जी।
ये सवाल जो आपने पूछा यही पीड़िता से पूछा गया था। जूनियर महिला कोच का कहना था कि ये घटना 22 जुलाई की है।
जी।
इसके बाद से वो लगातार मुख्यमंत्री से मिलने की कोशिश कर रही थी, गृह मंत्री अनिल विज साहब से मिलने की कोशिश कर रही थी, डीजीपी साहब से मिलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन किसी ने भी पीड़िता को मिलने का समय नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
आखिर में थक हार कर वो विपक्ष के नेता रहे अभय सिंह चौटाला, जो इनेलो के विधायक और पार्टी के प्रधान महासचिव हैं, उनके घर गई वो और अपनी आप बीती सुनाई।
हम्म।
तो अभय सिंह चौटाला जी ने उनको कहा कि अगर आपके साथ छेड़खानी हुई है तो आपको बड़ी मजबूती के साथ ये सामने आना पड़ेगा और मीडिया को अपनी बात बतानी पड़ेगी।
हम्म।
इसके बाद पीड़िता ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि किस तरह संदीप सिंह ने खेल मंत्री के नाते उनको अपने घर बुलाया, उनके साथ छेड़खानी की, कैसे जब वो बाहर निकलने की कोशिश की तो उनका रास्ता रोका गया।
हम्म।
हालांकि इन आरोपों को भले ही संदीप सिंह ने नकार दिया हो, लेकिन ये तो पुलिस जांच रिपोर्ट से ही साफ हो पाएगा कि उन उनके आरोपों में कितनी सच्चाई है।
हम्म।
लेकिन जो इस मामले में तीन चार महीने की देरी हुई, वो संघर्ष कर रही थी कि उनकी सरकार में कोई बात सुन ले, लेकिन चूंकि मामला एक मंत्री के खिलाफ था इसलिए सुनील उसकी बातों पर सरकार में किसी भी मंत्री या पार्टी के अध्यक्ष या जो पुलिस के डीजीपी थे उन्होंने उस पर गौर नहीं किया।
अच्छा, दूसरी तरफ देखिए आपने पीड़िता के बयान की बात की, तो बयान के संबंध में ही आपसे एक सवाल और लूंगा और अभय चौटाला के भी आपने जिक्र किया। पीड़िता का कहना है कि उसे लगातार धमकियां मिल रही हैं और जान से मारने का खतरा, आशंका भी उसने जताई है। तो ये जान से मारने का खतरा किससे हो सकता है? क्या संदीप सिंह पर वो आरोप लगाना चाहती है?
हाँ, उनका ये कहना है कि जब से उन्होंने मंत्री के खिलाफ आवाज़ उठाई है, उनके मोबाइल पर, इंस्टाग्राम पर लगातार उन्हें धमकियां दी जा रही हैं।
जी। हम्म। जी।
उन्होंने ये भी कहा है कि अगर मेरे साथ कोई अनहोनी होती है तो इसके जिम्मेदार एकमात्र खेल मंत्री संदीप सिंह होंगे।
हम्म। जी।
यानी कि जब उनको लगातार धमकियां मिल रही थी तो वो मीडिया के सामने आके यही कह रही थी कि मुझ में लड़ने की ताकत है, लेकिन मुझे डराने की कोशिश की जा रही है ताकि मैं पुलिस के सामने जो सारा वाकया था उस पर कोई बयान देने के बजाय अब चुप रह जाऊं तो ठीक रहेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसने कहा कि नहीं, मेरा करेक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश की गई, मुझ पर करोड़ों रुपए लेकर संदीप सिंह के खिलाफ आरोप लगाने की बात कही गई, मेरा करेक्टर ही मेरा संबल है और मैं अपने करेक्टर के बलबूते पर ही मंत्री के खिलाफ लड़ाई लड़ूंगी, धमकियां मुझे मिल रही हैं।
हम्म।
और इसी सिलसिले में बाद में उन्होंने गृह मंत्री अनिल विज साहब से मुलाकात की थी और जो मुझे जानकारी मिली है कि गृह मंत्री विज साहब के निर्देश पर उनको सुरक्षा मिल गई।
जी। अच्छा, चलो अब आपने सुरक्षा की मसला भी बताया दिया कि गृह मंत्री जो कभी खेल मंत्री भी रहे हैं, उन्होंने सुरक्षा प्रबंध करवाई ही दी है।
जी।
लेकिन दूसरी तरफ इससे भी बड़ा सवाल है कि गृह मंत्री तक तो चलो एक्शन की बात हो रही होगी, लेकिन सीएम हरियाणा मनोहर लाल, उनका ना कोई प्रतिक्रम आया, ना ही भाजपा के जो अध्यक्ष हैं प्रदेशा ओपी धनखड़ साहब, ना उनका कोई प्रतिक्रम आया। तो क्या सियासी चुप्पी या कैबिनेट मंत्री हैं इसलिए चुप्पी की अभी जांच देख लेते हैं, उसके बाद कुछ बयान देंगे?
आमतौर पर देखिए, सरकार कोई जल्दबाजी सुनील करती नहीं है कि एक किसी महिला ने मंत्री पर आरोप लगाया और मुख्यमंत्री तुरंत मैदान में कूद पड़े, ऐसा होता नहीं है।
जी। हम्म।
मुख्यमंत्री जी ने निश्चित तौर पर कहा होगा कि रिपोर्ट आने दीजिए, फिर देखेंगे।
हम्म।
दूसरा, जो पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ साहब, उनकी भी प्रतिक्रिया इसलिए नहीं आई अभी कि वो भी शायद जांच रिपोर्ट का इंतजार कर रहे होंगे।
हम्म।
अब जांच रिपोर्ट जब आएगी तो निश्चित तौर पर मुख्यमंत्री भी कुछ बोलेंगे और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भी बोलेंगे।
अच्छा। अच्छा, बोलेंगे, लेकिन मुलाकात हुई है विधानसभा के स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता संदीप सिंह से मुलाकात करके आए हैं, इस मुलाकात को आप कैसे देखते हैं?
हाँ। जी। हाँ, ज्ञानचंद गुप्ता जी संदीप सिंह जी के घर, घर गए थे ये मामला उछलने के बाद, और करीब एक घंटे उन्होंने संदीप सिंह का पक्ष सुना है।
जी। हम्म। हम्म।
उन्होंने जानने की कोशिश की होगी कि महिला के आरोपों में कितना दम है या मंत्री की सफाई कितनी संतोषप्रद है।
हम्म। हम्म।
और मेरा ये भी मानना है कि स्पीकर साहब ने ये सारी रिपोर्ट निश्चित तौर पर मुख्यमंत्री को दी होगी और अपनी ओपिनियन भी उसमें रखी होगी, लेकिन ये अभी सार्वजनिक नहीं हो पाया है।
हम्म।
ना तो स्पीकर साहब ने इस मामले में कुछ कहा है और ना मुख्यमंत्री जी की तरफ से कोई प्रतिक्रिया आई।
हम्म। अच्छा, दूसरी तरफ विपक्ष भी पूरा आग बबूला हुआ पड़ा है।
जांच को लेकर भी तरह-तरह की टीका टिप्पणी हो रही है। तो विपक्ष की वर्तमान की भूमिका को देखते हुए क्या इस बात का अंदाजा लगाए कि संदीप सिंह को आधार मानकर जो खेल मंत्री हैं उनसे 2024 के लोकसभा चुनावों की तैयारी भी साथ के साथ की जा रही है?
सुनील देखिए, अब विपक्ष को तो मौका चाहिए।
जी।
कांग्रेस की पूर्व प्रदेश अध्यक्ष जो हैं कुमारी शैलजा, वो अभी पानीपत आई थी राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा का निमंत्रण देने के लिए।
जी। हम्म। जी।
उन्होंने कहा है कि अगर एक मंत्री किसी महिला के साथ इस तरह का अभद्र व्यवहार करता है, इस तरह की हरकत करता है, तो उसको तुरंत मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर दिया जाना चाहिए।
हम्म।
यही बात जब विपक्षी नेता पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा से पूछी गई तो उन्होंने कहा मंत्री ने अपना खेल महकमा मुख्यमंत्री को सौंप दिया है, ऐसे में हम उम्मीद करते हैं कि इस मामले की निष्पक्ष जांच होगी और अगर कोई दोषी पाया जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीसरा जो इनेलो के सीनियर लीडर हैं अभय सिंह चौटाला, उन्होंने तो पहले भी कहा था, फिर दोहराया है कि इस तरह की हरकत करने वाले किसी भी मंत्री को मंत्रिमंडल में बने रहने की गुंजाइश नहीं रहनी चाहिए, मुख्यमंत्री को उन्हें तुरंत प्रभाव से बर्खास्त कर देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन दूसरी तरफ भाजपा के पूर्व मंत्री मनीष ग्रोवर, उन्होंने कहा है कि संदीप सिंह भारतीय हॉकी टीम के कप्तान रहे हैं, उन्होंने देश का झंडा और देश का नाम रोशन किया अपने खेल से, वो इस तरह की हरकत नहीं कर सकते।
जी।
मनीष ग्रोवर ने यहाँ तक दावा किया कि उनके खिलाफ कोई साजिश रची जा रही है, लेकिन मैं तो सुनील यही कहूँगा कि जब तक जांच रिपोर्ट नहीं आ जाती, आरोप प्रत्यारोप दोनों तरफ से चलते रहेंगे और ये पुलिस ही इसमें दूध का दूध और पानी का पानी करेगी अपनी रिपोर्ट में।
चलो, दूध का दूध और पानी का पानी तो होगा, लेकिन कब होगा? क्योंकि हरियाणा में अलग एसआईटी, चंडीगढ़ पुलिस में अलग एफआईआर। लेकिन फिर सवाल कि क्या इसके लिए भी एक समय सीमा तय होनी चाहिए? कब तक आपको लगता है कि जांच रिपोर्ट आ जाएगी? क्योंकि संदीप सिंह इसके बाद बरी कैसे होंगे, इस मसले में क्या निकलेगा, तमाम ऐसे कई सवाल हैं। तो आपको क्या लगता है रिपोर्ट के संबंध में?
देखिए, रिपोर्ट की तो कोई समय सीमा नहीं है।
जी।
चंडीगढ़ पुलिस ने पीड़िता के बयान दर्ज कर लिए हैं।
जी।
जाहिर है अब संदीप सिंह को भी बुलाया जाएगा पूछताछ के लिए।
हम्म।
संदीप सब कब उपलब्ध होंगे पुलिस के सामने, एक तो इस पर निर्भर करेगा। दूसरा, अगर चंडीगढ़ पुलिस को ये लगता है कि सचमुच पीड़िता के साथ कोई अन्याय हुआ है, ज्यादती हुई है, दुर्व्यवहार हुआ है, तो निश्चित तौर पर जांच रिपोर्ट जब संदीप सिंह के खिलाफ आएगी तो उनकी राजनीतिक जो दौड़ है उस पर निश्चित तौर पर एक प्रश्न चिन्ह लगेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और समाज में जब कोई महिला इस तरह के आरोप लगाती है तो आप मान के चलिए कि मंत्री का कुछ बिगड़े चाहे ना बिगड़े, लेकिन समाज में जो मैसेज जाता है वो उनकी छवि को निश्चित तौर पर धूमिल करता है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
2024 में फिर चुनाव होना है।
हम्म।
संदीप सिंह भारतीय हॉकी टीम के कप्तान रहे, उन्होंने दो फिल्में भी बनाई, सूरमा और सिंह सूरमा, और पहली बार बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़े, जीते, मंत्री बने।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन ये तो शायद संदीप सिंह जी ने नहीं सोचा होगा कि 2022 साल के आखिर में जाते जाते वो इतनी परेशानी से घिर जाएंगे।
हम्म। जी। हम्म।
मैं समझता हूं कि अगर रिपोर्ट संदीप सिंह के खिलाफ आई तो मुख्यमंत्री को कार्रवाई करनी पड़ेगी और अगर उनको क्लीन चिट मिल जाती है तो वो अपने पद पर बने रहेंगे।
हम्म। जी बिल्कुल, ये बात तो अब भविष्य में पुलिस की जो रिपोर्ट आएगी, जो जांच में तथ्य जुटाए जाएंगे, उसके आधार पर ही होगा। लेकिन फिलहाल कुछ अहम सवालों का जवाब देने के लिए तक्षक साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद जी।
शुक्रिया सुनील जी, शुक्रिया।